हेलो फ्रेंड्स आईशालीनी, वेलकम यू अल्टो लर्नर्स अकेटमी, आज किस वीडियो में हम डिसकस करेंगे शो ग्रूप जो की प्रेजेंट है हमारा व्यू टाब के अंडर, इस शो ग्रूप में हमारे पास तीन कमांड्स हैं, पोस्ट इस रूलर, सेकंड इस ग्रिट और थर्ड है नविगेशन पेन, तो एके करके हम इन कमांड्स को समझते हैं, फोस्ट है हमारा रूलर, रूलर क्या होता है, एक स्केल जो आपके डॉकुमेंट के उपर व्यू होता है, अधि टॉप अफ यर डॉकुमेंट, तो देखें, यहाँ पर मैं इसको टिक करूँग तो अब आप देख सकते हैं, यह उपर जो स्केल आया है आपके डॉकुमेंट के उपर, इसको हम बोलते हैं, रूलर, यह जो रूलर है, इससे हम अपना left margin, text का right margin, इस सारे margins जो हैं हम set कर सकते हैं, अगर आपने text के margin को increase या decrease करना है, तो वो आप रूलर की help से भी कर सकते है देखिए, इस तरह आप अपने text को move करवा सकते हैं, similarly अगर आपने right margin को increase या decrease करना है, तो यहाँ से उसको भी आप कर सकते हैं, यह देखिए, इस तरह से आप अपने text को move करवा सकते हैं, अगर आप इसको untick करेंगे, तो क्या होगा, ruler आपका, आपके document से हट जाएगा, hide हो जाएगा, next option है हमारे पास grid lines, grid lines क्या होती हैं, आपके document के background पे, आपकी lines appear होगी, जैसी मारे Excel में होती हैं, तो जैसी मैंने इसको tick किया, तो आप देख सकते हैं, मेरे document के background पे, मेरी lines जो की हैं, इनको हम grid lines पोलते हैं, ये grid lines अगर हम कोई drawing कर रहे हैं, तो उस case में कोई object draw कर रहे हैं, तो उस case में हमें ये helpful होती है, नेक्स्ट है मेरे पास navigation pane, navigation pane क्या है, ये आपकी एक अलग से window open हो जाएगी, उसमें आपके document में कहीं भी कोई searching करनी है, या फिर अपने document में आपने move करना है, कोई heading पे जाना है, किसी page पे जाना है, कोई word search करना है, तो उसके लिए आपका navigation pane जो है, वो helpful होता है, देखें ज जो है, वो open हो चुका है, तो ये already मेरे पास groups बने हुए है, जैसे मैंने light pen पे click किया, तो देखिए मैं light pen पे मेरे cursor जा चुका है, अगर मेरे document में कोई word search करना है, तो मैं यहाँ पे enter करूंगी, जैसे मैंने CPU लिखा, तो आप देख सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे CPU लिखा तो मेरे document में CPU जहाँ पे लिखा हुआ था, वो क्या हो गया है, highlight हो गया है, तो दो जगा CPU लिखा हुआ है, तो दोनों results मेरे पास आ जोगी है, तो इस तरह navigation pane की help से आप अपने document में कुछ भी search कर सकते हैं, किसी particular heading पे जा सकते हैं, किसी particular page पे जा सकते हैं, तो यह देखिए navigation pane को हटाने के लिए या तो आप यहाँ से close button को click करेंगे, या फिर यहाँ पे इस box को uncheck कर देंगे, तो आपका navigation pane जो है वो हट जाएगा, तो इस तरह आप show group की help से अपने ruler, grid lines और navigation pane का use कर सकते हैं, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी, तो हमारे channel को subscribe कीजिए, वीडियो को like कीजिए, thanks for watching my video, keep supporting us.